हमारे देश भारत में आज क्या हो रहा है, कैसे बनेगा भारत विश्वगुरु, आज मैं इसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ।
हेलो दोस्तों,
नमस्कार, मैं हूँ सुशील और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel our rural village, जिसमें हम आप सभी को हमारे देश, हमारे कल्चर और संस्कृति सब के बारे में दिखाने का प्रयास करते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो पर बने हुए रहिएगा। फर्स्ट में आप लोग वीडियो देखा ही होगा, क्या इसी तरह से हमारा देश भारत विश्वगुरु बन सकता है? आज मैं इसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ। आप सभी ने अभी देखा फर्स्ट में वीडियो, ये था किसान आंदोलन। किसान आंदोलन आज भारत में बहुत ज्यादा मात्रा में बड़े पैमाने पर किसान आंदोलन किया जा रहा है। आंदोलन करने के लिए रोका जा रहा है। क्या इसी तरह से बनेगा हमारा देश भारत विश्वगुरु? आप सभी को ने वीडियो देख ही लिया होगा। सच में क्या भारत इसी तरह से विश्वगुरु बन सकता है, जो अपनी मांग को भी न रख सके? जो कोई भी अपनी मांग को रखते हैं तो उन्हें आतंकवादी बोल दिया जाता है, खालिस्तानी बोल दिया जाता है। इस तरह से हमारा देश विश्वगुरु बन सकता है क्या? अगर ये बात आतंकवादी लगते हैं तो फिर इन्हें क्यों रबड़ का गोली और पानी का फुहारा से मारा जाता है? आतंकवादी को आतंकवादी जैसे ही मारना चाहिए। अगर ये खालिस्तानी है।
अम्बाला तो।
पुलिस ने बाईस दो दो हजार चौबीस को एक नोटिस जारी किया है किसानों के खिलाफ। देख सकते हैं किसान आंदोलन कर रहे हैं और उनके खिलाफ नोटिस जारी किया गया है। आप सभी को स्क्रीन पे देख सकते हैं। क्या ऐसे ही हमारा देश भारत विश्वगुरु बनेगा? अब आप सब देखिए, आप सभी को बताते हैं 2023 की घटना है। पूरा मणिपुर जल रहा था और सारे कोई चुप थे। मणिपुर जल रहा है, भारत का वो क्या अंग नहीं है? वो भी भारत का अंग था, फिर भी सभी कोई शांत बैठे हुए थे। तो इसी तरह से हमारा देश विश्वगुरु की ओर बढ़ते हुए आगे बढ़ेगा।
मणिपुर में दो महिलाओं के साथ दरिंदगी का वीडियो।
मणिपुर की घटना की तो आप सभी को जानते ही होंगे, यह कैसा घटना था। देख देख के कभी अफसोस होता है कि हमारा देश भारत कैसे विश्वगुरु बनेगा। लोग सोचते हैं हमारा देश भारत विश्वगुरु बन रहा है। एक तरफ कहीं लोग मार खा रहे हैं, कहीं गोलियां खा रहे हैं, कहीं भूखे प्यासे सो रहे हैं। आंदोलन को दबाना, महिलाओं पर अत्याचार करना, इसी तरह से विश्वगुरु बनेगा। अब तो अब सभी को लगने लगा, गांव घर में जो भी पढ़े लिखे हुए लोग हैं वो सबको लगने लगा है कि लोकतंत्र भी खतरे पे है। क्योंकि लोकतंत्र का मतलब क्या है? प्रत्येक व्यक्ति को 18 वर्ष से ऊपर को सभी को वोट देने का अधिकार है, वो भी छीनने का खत्म। वोट देने का कोई मतलब ही नहीं है। आप इस सभी को वीडियो देख लीजिए, इसके बाद बात करते हैं। हमारे गांव घर में तो पहले सोचा जाता कि कोई जीते कोई हारे, कोई मतलब नहीं है हम सबसे। लेकिन धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि क्यों, कैसे, क्योंकि लोकतंत्र को ही खत्म कर दिया जाएगा तब तो सबसे बड़ा मुसीबत है। क्योंकि लोकतंत्र है तभी सभी कोई का सम्मान हक मिल पाएगा, लोकतंत्र नहीं रहेगा सम्मान हक नहीं मिल पाएगा। इस वीडियो में आप सभी कोई ने देखा ही होगा कि ये अभी पूरा चर्चित था। इसका गिनती क्या बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट कोर्ट में किया गया। पहली बार ऐसे भारत के इतिहास में शायद हुआ है।
आप सभी ने अभी ये बहुत पुराना वीडियो था, पुराना वीडियो तो नहीं है, लेकिन पुराना वीडियो तो नहीं है, लगभग हमको लगता है कि छह सात महीना पहले के वीडियो है। तो वैसा ही बनेगा क्या हमारा देश bharat vishwa guru? लोकतंत्र को हत्या हत्या करके पुलिस भी मार रहा है, जनता भी मार रहा है, गरीब आदमी को मारे पे मारे जा रहा है, ऐसा ही बनेगा। लगभग तीन चार सालों में देखा जाए तो सबके ऊपर गरीब शोषित वर्गों, वर्गों के ऊपर अत्याचार ही अत्याचार हो रहा है। तो क्या ऐसा ही हमारा देश bharat vishwa guru बन पाएगा?
करोड़ उद्योगपतियों का ऋण माफ करने के लिए पांच लाख पचपन।
भारत को यदि विश्वगुरू बनाना है तो नीचे से लेकर ऊपर तक सबको एक समान देखना पड़ेगा। किसान, मजदूर, लेबर वर्ग, जितने भी वर्ग हैं, नीचे तब नीचे वर्ग के लोग मजदूर करते हैं, म-, जितने भी हैं सबको एक समान देखना पड़ेगा। ये नहीं कि किसानों का मर्जा, अ, ये नहीं कि किसानों को कर्जा को माफ नहीं करेंगे, किसानों से क-, लोन देंगे और उसको बाद कर्जा में डाल के फिर उससे पैसा जमीन उमीन सब हड़पा जाए, ऐसा करेंगे। और बाकी बात, अ, उद्योगपतियों का लाखों करोड़ों में कर्जा माफ कर देंगे। ऐसे नहीं चलने वाला है। अभी आपने वीडियो देखा ही होगा, छोटा सा क्लिप था। और नहीं तो क्या, अंत हमारे देश में लोकतंत्र को खत्म करके भारत को विश्वगुरू बनाने वाले सारे विपक्षी पार्टी को जेल में ही डाल देंगे तो क्या हमारा देश bharat vishwa guru बन पाएगा? यदि आप सभी को लगता होगा कि bharat vishwa guru बन पाएगा एक ही पार्टी के राज करने से, तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। हमें तो नहीं लगता है। आंदोलन करने के लिए आंदोलन को दबाया जाता है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार किया जाता है, आदिवासियों के ऊपर अत्याचार किया जाता है, गरीब दलितों के ऊपर अत्याचार किया जाता है और विपक्षी नेता है सबको जेल में डाला जाता है। क्या आपको लगता है जितने विपक्ष में है सिर्फ वही सभी भ्रष्टाचारी है? तो आप सभी को कमेंट कीजिएगा। यदि मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि इसी तरह के वीडियो आप सभी को, अ, मिलते हुए रहेगा और सबका आवाज को उठाने का कोशिश करेंगे। जय हिंद, जय झारखंड।